इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मसाला तैयार करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है काजू 25 ग्राम्स, ये है खसखस, ये भी 25 ग्राम्स है। उसी के साथ यहाँ पर मिर्च लिया है मैंने, ये अपने टेस्ट के हिसाब से ले। साथ में हमें चाहिए थोड़ी सी नमक, करीब आधा चम्मच वाले। अभी इन सब चीज़ों को हम मिक्सिंग जार में ऐड कर देंगे और उसी के साथ थोड़ी सी पानी मिलाते हुए इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसे डालने से पहले खसखस और काजू को अच्छे से धो लीजिए, उसके बाद ही इसका काम कीजिए। अब आधा कटोरी जितना पानी इसमें ऐड कर देंगे और फिर इसे मिक्स में घुमाते हुए एकदम स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। फिर हमें चाहिए फ़िश। यहाँ पर मैंने हिल्सा फ़िश लिया है और ये 6 पीसेस है, अच्छे से धो करके साफ़ कर ले। फिर उसमें ऐड कर देंगे नमक, ये सीजनिंग के लिए है, थोड़ा सा नमक इसमें डाल देंगे। साथ ही साथ इसमें चाहिए हमें हल्दी पाउडर, यहाँ पर हमें लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल नहीं डालनी है। और उसी के साथ थोड़ी सी सरसों का तेल 2-3 चम्मच इसके ऊपर ड्रिजल कर देंगे। साथ में हमें चाहिए वो पेस्ट जो कि हमने अभी अभी काजू के साथ बनाया है, ये 2 चम्मच भर के इसमें ऐड कर देंगे। और फिर इसे हमें अच्छे से मैरिनेट करना है, क्योंकि ये जो हिल्सा मखानी है तो इसके लिए ये सब चीज़ों की ज़रूरत होती ही है। तो और ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए काजू की ज़रूरत है हमें, तो काजू को और खसखस को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए इसको हम मैरिनेट कर लेंगे और मैरिनेशन के बाद इसे 15 मिनट के लिए इसी तरह से साइड में रख देंगे। फिर कढ़ाई में सरसों का तेल गरम कर लेंगे और गर्म होते ही गैस का फ्लेम कम कर देंगे और उसी में ऐड कर देंगे थोड़ी सी नमक। फिर इसमें जाएगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर, ये कलर के लिए है। साथ में कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, ये भी कलर के लिए है। फिर उसमें ऐड कर देंगे ये मसाला काजू के साथ खसखस के साथ जो हमने बनाए हैं, इसे इसमें ऐड कर देंगे। और फिर एक कच्ची की मदद से या चम्मच की मदद से इसको चलाते जाएंगे और इसे अच्छे से भून के तैयार कर लेंगे जब तक कि ना इसमें से तेल छोड़ना चालू हो जाए। और भूनने के बाद जो अच्छी खुशबू आती है वो आपको मिलने ना लगे तब तक हमें इसको अच्छे से भूनना है, गैस का फ्लेम लो करके। हाई फ्लेम में ना बनाए, काजू है इसमें तो ये बहुत जल्दी तलवे पे लग जाते हैं, तो गैस का फ्लेम लो करके हमें इसको बनाना है। तो एक बार ये काम हो जाए फिर मैरिनेटेड जो फिश है उसको ऊपर से ऐसे डाल देंगे। फिश को हमें ऐसे ही फ्राई करनी है, अलग से हमें इसको फ्राई नहीं करनी है, वरना ये हिल्सा फिश का जो फ्लेवर है वो कई तरीके से कम हो जाते हैं। और ये जो बचे हुए मैरिनेशन है इसे भी ऊपर से इस तरह से डाल देंगे। और उसके बाद एक साइड अच्छे से बन जाए फिर दूसरे साइड को हम पलट देंगे और दूसरे साइड को भी सेम प्रोसेस में फ्राई कर लेंगे।
वैसे इसे हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करनी होती है, बस थोड़ा सा सौते कर लेंगे इस तरह से उलट पुलट करते हुए, ताकि सभी साइड से ये अच्छे से भुन जाए। जब ये काम एक बार हो जाए, बार बार इसको उलट पुलट ना करें, एक साइड हो जाए फिर दूसरी साइड करें। फिर इसमें पानी ऐड कर देंगे और पानी भी ऐड करेंगे वो जो मिक्सी में हमने इस मसाले बनाए हैं उसे धोकर हम इसमें ऐड कर देंगे और फिर इसको थोड़ी सी चला देंगे। ध्यान रखिएगा अगर नमक कम हो तो इस स्टेज में थोड़ा सा नमक आप ऐड कर दें, पर मैं और नमक ऐड नहीं करूँगी क्योंकि पहले मैंने काफ़ी नमक ऐड कर दिया है। अब इसको ढक्कन लगाकर ग्रेवी गाढ़ा होने तक हमें इसको पकाना है। और जैसे कि आप देख सकते हो ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुके हैं, इससे ज़्यादा हमें इसको गाढ़ा नहीं करनी है। इस स्टेज में इसमें ऐड कर देंगे कासुंदी यानी कि Mustard sauce. ये मस्टर्ड पेस्ट नहीं है, बाज़ार में जो रेडीमेड मिलते हैं कासुंदी यानी कि Mustard sauce, ये मैंने एक बड़े चम्मच भर के डाल दिया है और ये एकदम आखिर में डालना है, गैस का फ्लेम ऑफ करके। डालने के बाद इसे थोड़ी सी चला देंगे। आप मस्टर्ड पेस्ट यूज़ कर सकते हो, पर उसका फ्लेवर और Mustard sauce का फ्लेवर थोड़े से अलग होते हैं। फिर आखिर में इसमें डाल देंगे 1 से 2 चम्मच और सरसों का तेल और फिर इसे वापस से थोड़ी सी मिला देंगे इस तरह से और ढक्कन लगाकर 5 मिनट के लिए ऐसे ही स्टैंडिंग टाइम पर छोड़ देंगे। और उसी के बाद गर्मा गर्म स्टीमिंग राइस के साथ सर्व कर देंगे ilish makhani यानी कि हिलसा मखानी। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले और रेसिपी अच्छी लगते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। कोई भी सुझाव हो तो मुझे ज़रूर बताइए।